तो फाइनली ढूंढ लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा class 11 hindi aroh bhag 1 और कविता नंबर 10 है इसकी। कविता का नाम है आओ मिलकर बचाएं। तो ये पूरी कविता हम आज इस वीडियो में पढ़ेंगे यानी व्याख्या करेंगे। उसके अलावा इस चैप्टर की जो है इस कविता की व्याख्या, एमसीक्यूज, महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, अभ्यास के प्रश्न उत्तर सब कुछ लिखे हुए मिलेंगे। वीडियो देखनी है वीडियो भी देख सकते हो। तो प्लेलिस्ट का लिंक और लिखा हुआ सब कुछ लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, जरूर से देख लेना। तो चलो अभी शुरू करते हैं। अब जो यहाँ पे चैप्टर है उसकी लेखिका का नाम है निर्मिला पुतुल। अब यहाँ पे किसी को बचाने की आपने चैप्टर का नाम जाना, आओ मिलकर बचाएं। अब किसी को बचाया जाएगा, किसी को बचाने की कोशिश की जाएगी, आखिर कौन है वो जिसको हमें बचाना है वो भी हम जानेंगे। लेकिन पहले इसके बारे में तो जान लें, इसके बारे में जिसको जो बोल रही है कि किसी को बचाओ जाके। इनका जन्म हुआ था सन 1972, दुमका इलाका था कोई झारखंड का, वहाँ पे हुआ था। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं नगाड़े की तरह बजते शब्द, अपने घर की तलाश में, तो ये दो ही है बस। निर्मिला पुतुल का जन्म एक आदिवासी परिवार में हुआ। अब ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये अपने से रिलेटेड किसी को बचाने की बात करेगी। तो इसका जो जन्म है कहाँ हुआ था? आदिवासी परिवार में हुआ। इनका आरंभिक जीवन बहुत संघर्षमय रहा। घर में शिक्षा का माहौल होने, पिता और चाचा शिक्षक थे, अच्छी बात थी। इसके बावजूद रोटी की समस्या से जूझने के कारण नियमित अध्ययन बाधित होता रहा, यानी कि पढ़ाई बीच-बीच में रोकी जाती रही, स्कूल से विड्रॉ होता रहा बार-बार, क्योंकि पैसा ही नहीं था, खाने को पैसे नहीं थे, खाने के लाले पड़े हुए थे। नर्स बनने पर आर्थिक कष्टों से मुक्ति मिल जाएगी, यह विचार कर उन्होंने नर्सिंग में डिप्लोमा भी किया और काफ़ी समय बाद इग्नू से स्नातक की डिग्री प्राप्त की। संथाली समाज, और देखो यहाँ पे ये समाज का जिक्र आएगा कविता के अंदर, ये याद रखना कौन सा समाज है, संथाली समाज। और उसके राग बोध से गहरा जुड़ाव पहले से ही था। नर्सिंग की शिक्षा के समय बाहर की दुनिया से भी परिचय हो गया। दोनों समाज की क्रिया प्रतिक्रिया से वह बोध विकसित हुआ, जिससे वह अपने परिवेश की वास्तविक स्थिति को समझने में सफल हो सकी। उन्होंने आदिवासी समाज को विसंगतियों को तल्लीनता से उकेरा है। कड़ी मेहनत के बावजूद खराब दशा, कुर-, कुरीतियों के कारण बिगड़ती पीढ़ी, थोड़े लाभ के लिए जो है बड़े समझौते, पुरुष वर्चस्व, स्वार्थ के लिए पर्यावरण की हानि, शिक्षित समाज का दिक्कुओं और व्यवसायियों के हाथों की कठपुतली बनना आदि वे स्थितियां हैं जो पुतुल की कविताओं के केंद्र में हैं।
यानी कि मजबूर रहना एक तरीके से आप सीधा जितने पॉइंट है ना सबका मतलब यही है कि गरीबी और बुरी कंडीशन, और ख़ास तौर पे महिलाओं की। वे आदिवासी जीवन के कुछ अनछुए पहलुओं से कलात्मक कलात्मकता के साथ हमारा परिचय कराती हैं और संथाली समाज के सकारात्मक और नकारात्मक दोनों पहलुओं को बेबाकी के साथ से सामने रखती हैं। संथाली समाज में जहां एक ओर सादगी, भोलापन, प्रकृति से जुड़ाव और कठोर परिश्रम करने की क्षमता जैसे सकारात्मक तत्व हैं, वहीं दूसरी ओर उसमें अशिक्षा, कुरीतियां और शराब की ओर बढ़ता झुकाव भी है। अब यहाँ से हमें पता लगेगा क्या मिलेगा हमें कविता के अंदर। आओ मिलकर बचाएं। कविता में दोनों पक्षों का यथार्थ चित्रण हुआ है। बृहत्तर संदर्भ में यह कविता समाज के उन चीज़ों को बचाने की बात करती है जिनका होना स्वस्थ सामाजिक प्राकृतिक परिवेश के लिए जरूरी है। प्रकृति के विनाश और विस्थापन के कारण आज आदिवासी समाज संकट में है। अब ये बात तो आपको भी पता है, सबको पता है कि जो पेड़ पौधे हैं, जंगल है, वो काटे जा रहे हैं और जो आदिवासी लोग हैं वो जंगलों में रहते हैं, तो इस वजह से जो है जंगल काटे जाएंगे तो वो आदिवासी समाज कहाँ आ जाएगा, संकट में आ जाएगा। जो कविता का मूल स्वर है संथाली भाषा से हिंदी रूपांतर अशोक सिंह ने किया है। देखो इसने जो ये लेखिका हमारी क्या नाम था, निर्मला पुतुल, तो इसने जो है ना संथाली भाषा में लिखा अपनी भाषा। अब ऐसा थोड़ी ना होता है कि आपको सारी भाषाएं आती हो, तो इसका जो रूपांतर है हिंदी में अशोक सिंह ने किया है, ये पता होना चाहिए आपको। थोड़ा सा मतलब अलग टाइप का है, बाकी जो कविताएं हैं उसमें जिसने लिखा है, ठीक है, तो उसी की जो है मतलब वही लेखक है और वही सब कुछ है। लेकिन यहाँ पे लिखा किसने है, निर्मला पुतुल ने, और जो आप पढ़ोगे अभी वो किसने किया है, अशोक सिंह ने लिखा है उसको, यानी कि लिखा इसने है लेकिन रूपांतरित कर दिया इसने, क्योंकि संथाली आपको समझ में नहीं आएगी और फिर बोलोगे भाई ये कैसी व्याख्या आ गई हमारे हिंदी में, मतलब बहुत डिफिकल्ट हो जाएगी आपके लिए, है ना। तो थोड़ा ईजी कर रख लिया बोर्ड वालों ने, अच्छी मेहनत करी है। अब जो है अक्सर हो गए छोटे छोटे, बड़े करते हैं इनको। अभी देखते हैं इसकी व्याख्या, और व्याख्या बहुत ही इजी रहेगी क्योंकि ज़्यादा हिंदी है मोस्टली, इसके अंदर ज़्यादा कुछ है नहीं समझाने को। हिंदी है ऑलमोस्ट खड़ी बोली भाषा का इसके अंदर प्रयोग किया गया है, सो बहुत ही आसानी से हम इसको समझ पाएंगे। अब यहाँ पे जो है पहला पैरा आ रहा है, अपनी बस्तियों को नंगी होने से शहर की आबो हवा से बचाए उसे। अब यहाँ पे जो आपका चैप्टर का नाम है आओ मिलकर बचाएं, हमने कुछ चीज़ें जान ली थी जब हम जीवन परिचय कर रहे थे अभी थोड़ी देर पहले, तो हमें ये पता लग गया था कि वो संथाली समाज जो आदिवासी थे, जंगल कटने की वजह से वो अपने घर से मतलब घर छोड़ के जाना पड़ रहा था उनको, तो उसी जंगल को वो लेखिका बचाने की बात कर रही थी, उन प्रजा वो जो इंसान है वहाँ पे रह रहे हैं उनको बचाने की वहाँ पे बात की जा रही थी। अब उसी को देखो यहाँ पे अपनी बस्तियों को, कौन सी बस्तियां हैं वो आदिवासी लोग जहाँ पे रह रहे हैं, तो अपनी बस्तियों को नंगी होने से, यानी कि नंगी होने का यहाँ पे मतलब है कि खाली हो जाने से, यानी कि वहाँ पे अभी बहुत सारे लोग हैं रह रहे हैं जो कि, तो वो जो बस्तियाँ हैं, जो आदिवासी लोगों की जो बस्तियाँ वहाँ पे बसी हुई हैं, अगर वहाँ से जंगल कट जाते हैं तो वहाँ की जो बस्तियाँ हैं वो सारी की सारी खाली हो जाएंगी, वहाँ पे कोई भी नहीं रहेगा। तो इसीलिए बोल रही है लेखिका कि अपनी बस्तियों को बचा लो। किस तरीके से बचाना है वो आप जानते ही हो, जंगल को बचा लो मतलब शहर की आबो हवा से बचाए उसे। आबो हवा होती है जलवायु, जैसे एक तरीके से मैं आपको समझाऊं तो जैसे परछावा पड़ता है ना, मतलब गांव में लोग कहते हैं कि परछावा पड़ गया, इसका असर दिखना शुरू होना, ऐसा कुछ होता है हमारे इलाके में बोला जाता है। अब आपके इलाके में कुछ और बोलते होंगे। आबो हवा होती है वैसे जलवायु, यानी कि शहर के अंदर पेड़ पौधे नहीं है और उसी का असर आपको देखने को मिलेगा। वहाँ पे भी धीरे धीरे जंगल कटते जा रहे हैं, तो उसी की तरह शहर की तरह ही वो जो जंगल है वो बन जाएगा, वहाँ पे घर बन जाएंगे लेकिन पेड़ पौधे नहीं रहेंगे। तो लेखिका बोलती है कि उसे बचाओ, शहर की आबो हवा से बचाएं उसे, ऐसा ना होने दो, उसको बचा लो। बचाए डूबने से पूरी की पूरी बस्ती को हड्डियों में। अब अगर जंगल कट जाते हैं तो जो पूरी बस्ती है, जो बस्तियां बचानी है हमको, जो उजड़ जाएंगी, तो अगर जंगल कटे तो उनकी जो है हड्डियां मिलेंगी हमें, क्योंकि वो जो है हमारा जो समाज है उसको देख नहीं पाएंगे। यानी कि वो कुल मिला के बात आपको पता है, आदिवासी लोग जंगलों के ऊपर पूरा निर्भर करते हैं ना, उनको किसी ऐसी चीज़ जैसे पैसा हो गया, इन चीज़ों से कुछ लेना देना नहीं होता उनको। तो वो पूरी लकड़ियां उनको चाहिए या फिर उनको जानवरों का शिकार करना है, हर चीज़ उनको जंगल से मिलेगी। तो अब जो है अगर ऐसा होता है कि जंगल काटे जाते हैं तो वो सारे जो लोग हैं वो समाज के साथ घुल मिल नहीं पाएंगे और मारे जाएंगे, वो पिछड़ जाएंगे या मारे जाएंगे, बुरी हालत हो जाएगी। तो बोल रही है कि उनको बचा लो, उनकी हड्डियां बनने से पहले उनको बचा लो, उनको ख़त्म होने से पहले उन बस्तियों को, पूरी की पूरी जो बस्तियां उजड़ने वाली हैं उनको बचा लो, उस जंगल को मत कटने दो। अपने चेहरे पर संथाल परगना की माटी का रंग, भाषा में झारखंडीपन। अपने चेहरे पर जो वे लोग हैं जो वहाँ पे रह रहे हैं तो उन पे जो है संथाल परगना की माटी का रंग जो है, अब लेखिका बोल रही है कि जो संथाल परगना, संथाल हमने भाषा जानी थी ना अभी थोड़ी देर पहले जब जीवन परिचय कर रहे थे कि संथाली भाषा है इसके अंदर, तो यही है कि संथाल परगना की माटी का रंग जो उस क्षेत्र का रंग है, जैसे तौर तरीके या फिर जो भी कुछ है जो कि भाषा में झारखंडीपन, यानी कि झारखंड का जो इलाका है संथाल, तो वहाँ की जो भाषा है जो आदिवासी लोग वहाँ पे बोलते हैं या फिर जो है उनके तौर तरीके जो भी कुछ है वो अब फीके पड़ते जा रहे हैं, कमज़ोर होते जा रहे हैं। तो उस माटी के रंग को अपने चेहरे से दूर मत होने दो, यानी कि जैसे एक्सटिंक्ट हो जाता है ना, ख़त्म हो जाती है कोई सभ्यता, तो वैसा मत होने दो, इनको बचा लो, ऐसा लेखिका बोलना चाह रही है। आप समझ ही गए होंगे पॉइंट ऑफ व्यू क्या है कि अपने चेहरे पर मतलब लोग जो है अब बदलने लग गए हैं, अब वो शहरों की साइड में जाने लगे हैं, शहर उनको पसंद आने लगे हैं और उनके चेहरे से जो संथाल परगना की माटी है, मतलब जो तौर तरीके हैं जो है वो छुटते चले जा रहे हैं। तो उसको बचा लो, नहीं तो वो आने वाले समय में ख़त्म हो जाएंगे, वो तौर तरीके नहीं बचेंगे, वो भाषा वो बोली सब खत्म हो जाएगी। ठंडी होती दिनचर्या में जीवन की गर्माहट, मन का हरापन, भोलापन, दिल का अखड़पन, जुझारूपन भी। अब जो है क्या बोल रहे हैं कि दिन ठंडी होती दिनचर्या में। अब जो दिनचर्या है आदिवासी लोगों की दिनचर्या क्या होती है, उठो, शिकार करो, खाओ पियो, सो जाओ, उठो, लकड़ी मतलब खाने पीने के लिए लकड़ियाँ वगैरह इकट्ठी करो, बस इतना ही दिनचर्या में शामिल होता है। थोड़ा बहुत मनोरंजन त्योहार भी आते रहते हैं बीच में। तो जो वो दिनचर्या है अब वो ठंडी पड़ती जा रही है, यानी कि उसके अंदर लोगों को मज़ा नहीं आता, वो छोड़ छोड़ के जा रहे हैं उसको, उनको मन नहीं करता वो चीज़ें करने का, वो काम करने का, यानी कि वो सभ्यता को मदद की ज़रूरत है, आवश्यकता है आप लोगों की कि आप लोग उनको जो सभ्यता है जो लोग छोड़ के जा रहे हैं, जिन ख़त्म होते जा रहे हैं, तो उनको बचा लो, उनकी दिनचर्या को बचा लो। जीवन की गर्माहट, मन का हरापन। अब यहाँ पे उनकी विशेषताएं बताई गई है कुछ कि जीवन की गर्माहट यानी कि जो उनके अंदर जोश था, गर्माहट का मतलब है कि जो नया उत्साह आता था कि सुबह हुआ आज नया शिकार पकड़ेंगे, आज नई हिरण लेके आएंगे, आज वो करेंगे, तो वो जो उत्साह है लोगों के अंदर वो ठंडा पड़ता जा रहा है। ठंडी होती दिनचर्या में जीवन की गर्माहट, गर्माहट का यहाँ पे मतलब है उत्साह, जो नया उत्साह आता था हर रोज के साथ में, हर दिन के साथ में, तो वो अब ठंडा पड़ता जा रहा है। मन का हरापन, भोलापन दिल का। अब देखो मन का हरापन, मन का हरापन है मतलब यहाँ पे मन की खुशियां जो थी, खुश रहते थे बंदे उस टाइम पे, तो जो खुश थे अब वो वैसा नहीं रहा, अब वो धीरे धीरे जो है परेशानी में आते चले जा रहे हैं। भोलापन दिल का, दिल से भी बिल्कुल भोले भाले हैं, उनको ज़्यादा समझ नहीं है इन चीज़ों की, भोले भाले लोग हैं वो। अखड़पन, जुझारूपन भी, देखो अखड़पन तो अखड़पन ही होता है, जुझारूपन होता है संघर्ष करना, यानी कि वो मेहनती लोग हैं, संघर्ष करने की प्रवृत्ति है उनके अंदर, तो उनको बचा लो तुम, उनको ख़त्म मत होने दो, उनका जो नया सवेरा है उसको बर्बाद मत होने दो। अब देखते हैं अगली लाइन। अब यहाँ पे जो है, यहाँ पे बताया जाता है उनकी विशेषताओं के बारे में। अब आदिवासी लोगों की कुछ विशेषताएं होती है तो उसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे अभी। भीतर की आग, अब जो उनके अंदर की जो आग है वो अब ठंडी पड़ती जा रही है, यानी कि उनका जो जोश है वो कम होता जा रहा है। कौन सा जोश? धनुष की डोरी, तीर का नुकीलापन, कुल्हाड़ी की धार। तो ये जो तीन टाइप के जोश यहाँ पे बताए हैं, यानी कि धनुष, तीर और कुल्हाड़ी, ये आमतौर पे जो जंगल में आदिवासी लोग रहते हैं उनके प्रयोग किए जाने वाले हथियार है ये।
धनुष की डोरी यानी कि धनुष का इस्तेमाल करते हैं शिकार में, तीर का इस्तेमाल करते हैं। तो ये बोल रहा है कि धनुष की डोरी अब ढीली होती जा रही है, यानी कि वो शिकार नहीं कर पा रहे हैं, तीर उनका नुकीला नहीं रहा, यानी कि वो भी अब काम नहीं कर रहा है, यानी कि वो छोड़ रहे हैं लोग उस काम को, बोल सकते हो आप। कुल्हाड़ी की धार, और जो कुल्हाड़ी की उनकी तेज धार थी वो भी अब खुरदरी होती जा रही है, मतलब कमजोर होती जा रही है। अब आगे देखो, जंगल की ताजा हवा, नदियों की निर्मलता, पहाड़ों का मौन, गीतों की धुन, मिट्टी का सौंधापन, फसलों की लहलाहट, सब कुछ खत्म होता जा रहा है। यानी कि जंगल की ताजा हवा खत्म होती जा रही है। वहां पे ताजा हवा की जगह क्या आ रहा, आ गया है, प्रदूषण आ गया है। नदियों की निर्मलता, निर्मलता यानी कि साफ सुथरी नदियां बहती थी, अब वो नदियां भी नहीं रही, वो भी अब खराब हो गई है, मैली कुचैली हो गई है। पहाड़ों का मौन, पहाड़ बिल्कुल चुपचाप सन्नाटे से भरे रहते थे, अब उनके अंदर भी सन्नाटा नहीं रहा, यानी कि उनके अंदर से भी रास्ते निकाल दिए गए, बिल्कुल शांत जगह को भी शांत नहीं छोड़ा गया। गीतों की धुन, मिट्टी का सौंधापन, फसलों की लहलहट, जो भी फसलें वहाँ पे उगाते थे थोड़ी बहुत, जो मिट्टी की महक थी उनकी, जो गीत वहाँ पे गाए जाते थे, उनकी जो धुन थी वो अब कमज़ोर पड़ती जा रही है, वो अब लुप्त होती जा रही है। तो उसको तुम्हें बचाना पड़ेगा, हम सबको बचाना पड़ेगा। नाचने के लिए खुला आंगन, गाने के लिए गीत, हंसने के लिए थोड़ी सी खिलखिलाहट, रोने के लिए मुट्ठी भर एकांत। यानी कि खिलखिलाहट तो आप समझते हो, ये मुस्कुराहट होती है, ठीक है, ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें। एकांत का मतलब एक शांत जगह जिसको बोला जाता है। तो नाचने के लिए खुला आंगन, उनको क्या चाहिए, उनको नाचने के लिए खुला आंगन चाहिए, उनको गाने के लिए गीत भी चाहिए, उनको जो है हंसने के लिए थोड़ी सी खिलखिलाहट चाहिए। आप उनको वो चीज़ें दो, उनको जो है वो जंगल मत काटो, उनके बर्बाद मत करो, उनका जो आंगन है उसको बर्बाद मत करो, उस इलाके को जहाँ पे वो लोग रह रहे हैं उसको ख़त्म मत करो। तो अगर हम ऐसा नहीं करते, हम उनको बचा लेते हैं, तो उनको नाचने के लिए खुला आंगन मिलेगा, गाने के लिए गीत रहेंगे उनके, और उनके चेहरे पर मुस्कान आएगी। अब कम से कम अगर वो हो रहा है तो रोने के लिए मुट्ठी भर एकांत, यानी कि उनको शांति प्रदान करो, उनका कुछ करो, ठीक है। यहाँ पे ऐसा कुछ बताने की कोशिश की जा रही है कि हमें कोशिशें करनी पड़ेंगी उनको बचाने के लिए, ताकि उनकी जो खुशी है वो वापस लौट कर आ सके। जो अब उनके अंदर जो जोश था वो अब ख़त्म हो गया है, तो अब हमें कोशिशें करनी पड़ेंगी ताकि वो दोबारा से अपनी हंसती खेलती ज़िंदगी में वापस आ सके। बच्चों के लिए मैदान, पशुओं के लिए हरी भरी घास, बूढ़ों के लिए पहाड़ों की शांति। अब वहाँ के जो बच्चे हैं उनको मैदान की ज़रूरत है। अब घर बन जाएंगे तो मैदान तो बचेंगे नहीं, जंगल नहीं बचेंगे, कुछ नहीं बचेगा। तो बच्चों के लिए जो है मैदान ख़त्म होते जा रहे हैं, तो हमें उन मैदानों को बचाना पड़ेगा।
पशुओं के लिए हरी भरी हरी हरी घास, यानी कि जो जानवर है वो घास खाते हैं तो उनकी जो घास है वो भी समाप्त होती जा रही है। एक तरीके से समझ लो आपकी जो जंगल है उनको काट के शहर बसाए जा रहे हैं, और अगर शहर बसते हैं तो समझ लो ये ना तो बच्चों के लिए मैदान मिलेंगे, ना पशुओं को हरी हरी घास मिलेगी। बूढ़ों के लिए पहाड़ों की शांति, पहाड़ों के अंदर भी शांति नहीं रहेगी। बूढ़े लोग जो बैठ के आराम से देखते हैं कि क्या हो रहा है यहाँ पे, बिल्कुल शांति में मज़ा आता है, तो वो मज़ा नहीं रहेगा। और इस अविश्वास भरे दौर में थोड़ा सा विश्वास, थोड़ी सी उम्मीद, थोड़े से सपने की हमें ज़रूरत है। यानी कि इस अविश्वास भरे दौर में यहाँ पे लेखिका जो है निर्मला पुतुल, ये हमें बताना चाह रही है कि इस अविश्वास भरे दौर में, यानी कि अब लोगों को किसी के ऊपर भरोसा नहीं रहा। आपने आज अपने दोस्त से दस रुपये लिए तो क्या पता कल को वो वापिस करे ना करे, तो विश्वास नहीं रहा। तो उस इसीलिए बोला गया कि इस अविश्वास भरे दौर में, इस जमाने में जब लोगों को किसी के ऊपर भी भरोसा नहीं रहा, हमें करना पड़ेगा थोड़ा सा विश्वास, हमें विश्वास करना पड़ेगा, हमें उनको उम्मीदें देनी पड़ेंगी और उनको सपने जो देखे थे उन्होंने वो सपने दिखाने पड़ेंगे वापिस से। यानी कि हमें उनकी ज़िंदगी को वापिस से रंग बिरंगा हरा भरा करना पड़ेगा, खुश करना पड़ेगा और हमें उनको उन, अपना जो है भरोसा दिलाना पड़ेगा। आओ मिलकर बचाएं, चलो मिलकर बचाते हैं। अब यहाँ पे पूरे जो चैप्टर है ये किसको बचाने की बात हो रही है, जंगलों को बचाने की बात हो रही है और ख़ास तौर पे संथाली समाज को बचाने की बात यहाँ पे की जा रही है। ठीक है, ये जो लाइन है मत भूलना, किस समाज को बचाने की बात हो रही है, संथाली समाज को, क्योंकि जो लेखिका आपने पढ़ा है वो संथाली थी, आदिवासी परिवार में से थी, तो उसका जो है ये तो हिंदी में जो अभी आप ये कविता पढ़ रहे हो तो ये किसी और ने लिखी है, मतलब अनुवादित है ये। आओ मिलकर बचाएं, कि इस दौर में भी बचाने को बहुत कुछ बचा है अब भी हमारे पास। हमने पहले जो है बहुत सारी चीज़ें तबाह कर डाली, लेकिन अभी भी हमारे पास, लेखिका बोलती है अभी भी हमारे पास इस दौर दौर होता है ज़माना, तो इस ज़माने में इस टाइम पे भी हमारे पास बहुत कुछ है बचाने को। अब भी हमारे पास हमारे पास बहुत सारे संसाधन हैं जिनको हम बचा सकते हैं, और अगर हम कोशिश नहीं करेंगे तो वो भी बर्बाद हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। तो हमें मिलकर एक कोशिश करनी पड़ेगी ताकि हम इस समा, इस समाज को, इस दुनिया को बचा सके बर्बाद हो जाने से। हो तो चलो वीडियो करते हैं ख़त्म। उम्मीद है आपको ये समझ में आ गई होगी, ये व्याख्या इजी थी, ज़्यादा डिफिकल्ट थी नहीं। हिंदी टू हिंदी ट्रांसलेटेड है, थोड़ा सा बस आपको हिडन मीनिंग्स जो थे वो समझ में आ गए होंगे। और हाँ, बाकी सभी चैप्टर्स का मैंने सब कुछ करवा रखा है, इस चैप्टर का भी, तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट और लिखा हुआ सबका लिंक मिलेगा, जरूर से चेक करना एक बार, काम आएगा आपके।
चलो वीडियो करते हैं अभी ख़त्म। मैं कवर करने वाला हूं क्लास 6, 7, 8, 9, 10, 11 और ट्वेल्थ क्लास की सभी सब्जेक्ट्स की वीडियोस हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाली है। तो सब्सक्राइब कर लो, साथ में घंटी दबा लेना ताकि अगर कोई अपडेट मैं आपको दूं तो आपसे छुटने ना पाए।